Actually DHT किसी विलेन से कम नहीं है, ऐसा बहुत लोगों को लगता है। DHT काफ़ी इंपॉर्टेंट है मेल ट्रेट्स के लिए, जैसे फेशियल हेयर, डीप वॉइस और muscle growth. What you eat directly affects your hair. Does dandruff cause hair fall? Women में भी स्पेशली मेनोपॉज के बाद अब DHT बढ़ सकता है, जिससे DHT प्रोस्टेट ग्रोथ और सेक्सुअल हेल्थ के लिए भी ज़रूरी है। ब्यूटी स्लीप सिर्फ स्किन के लिए नहीं, बालों के लिए भी इंपॉर्टेंट है। राइस वाटर हेल्प कर सकता है ग्रोथ, hair growth के लिए। वो पूछते हैं कि डज क्रेटिन और whey protein cause hair loss? जब hair fall हो रहा था तो मैंने कौन से स्टेप्स उठाए, कदम उठाए। ऑनेस्टली बता रहा हूँ, जो मुझे रिजल्ट्स थे ना, दो से तीन हफ्तों में विजिबल हो गए। ग्रे हेयर को डिले करता है, मैं भी उनमें से एक हूँ, जो hair growth को बूस्ट करते हैं, हेयर फॉलिकल्स को श्रिंक कर देता है, जिससे बाल पतले और वीक हो जाते हैं। हाँ, यू का हुआ है, hair fall को बढ़ा सकता है। And if you love your hair then so guys, आज का episode है hair care और hair loss के फैंस के लिए। जी हाँ, yes I am talking about those hair fall issues सबको हो रहे हैं आजकल। मैं जानता हूँ hair fall एक ऐसा इशू है जो एक बार शुरू हो जाए तो नेवर एंडिंग स्ट्रेस की तरह लगता ही पीछे लग ही जाता है मतलब। लेकिन आज हम सब कुछ समझेंगे from hair fall causes to DHT Villain. काफ़ी लोगों ने सुना होगा इसका नाम, और उसके साथ ही प्रोडक्ट्स और वो सब कुछ जो आपके बालों की जान बचा सकता है, जिसको कहते हैं ना बाल बाल बचे। वेल एंड आई नो मैंने कैसे डील किया था अपने hair fall इशू को लेकर। अगर आप जानना चाहते हो तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले रूट प्रॉब्लम पे चलते हैं। और एक और चीज़ बता दूं, hair fall होता क्यों है? तो भाई देखो, सबसे कॉमन कल्प्रिट है एक हार्मोन, पता है कौन है? वो है DHT, यानी कि डीहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन। ये नाम सुनकर ऐसा लगता होगा कि जैसे कोई साईफाई विलेन है, है ना? एक्चुअली DHT किसी विलेन से कम नहीं है, ऐसा बहुत लोगों को लगता है। लेकिन मेरे भाई, DHT एक इंपॉर्टेंट हार्मोन है जो टेस्टोस्टेरोन से बनता है। इसका रोल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन बालों की हेल्थ पे इसका इम्पैक्ट जो नेगेटिव हो सकता है। DHT काफ़ी इंपॉर्टेंट है मेल ट्रेट्स के लिए, जैसे फेशियल हेयर, डीप वॉइस और मसल ग्रोथ। जब DHT लेवल्स ज़्यादा होते हैं तो ये हेयर फॉलिकल्स को श्रिंक कर देता है, जिससे बाल पतले और वीक हो जाते हैं। ये baldness का मेन इशू हो सकता है और मेन कॉज भी हो सकता है। विमेन में भी स्पेशली मेनोपॉज के बाद अब DHT बढ़ सकता है, जिससे हेयर थिनिंग या रिसीडिंग हेयर लाइन हो सकती है।
Well, DHT prostate growth और सेक्सुअल हेल्थ के लिए भी ज़रूरी है, लेकिन अगर ज़्यादा हो तो एक्ने और एनलार्ज प्रोस्टेट जैसे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। अब लेकिन आप सोच रहे होंगे कि, कि क्या कर सकते हैं DHT को ब्लॉक करने के लिए, और बहुत सारे मतलब DHT, जब भी आप hair fall की बात करते हैं तो DHT का जिक्र हमेशा होता ही होता है, और DHT को लोग विलेन भी मानते हैं, जो मैंने अभी आपको ऊपर बताया। DHT को ब्लॉक करने के लिए कुछ फूड्स होते हैं जो नेचुरल होते हैं, जैसे कि पंपकिन सीड्स, ग्रीन टी और सॉ पैल्मेटो को अपनी डाइट में ऐड करना चाहिए। सॉ पैल्मेटो से याद आया मुझे, मैंने भी अब इसको अपनी डाइट में ऐड किया था, मतलब लॉकडाउन से पहले किया था। लेकिन पंपकिन सीड्स का जिक्र मैंने किया है, और मेरे भाई इस बात को ध्यान से सुनना, जो मेरे वाली hair loss थेरेपी है ना, आई मीन थेरेपी नहीं सॉरी रेसिपी जो है, उसका इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो इंपॉर्टेंट चीज़ पता है यहाँ पे क्या है, मेडिकेशन जैसे कि फिनस्ट्रीट, इससे DHT को ब्लॉक करके जो hair loss की जो उसको ना स्लो कर सकते हैं, लेकिन अपने डॉक्टर की एडवाइस से ज़रूर लेना, पहले अपने डॉक्टर की एडवाइस लेना है, फिनस्ट्रीट नहीं। तो भाई DHT इंपॉर्टेंट है, लेकिन ज़्यादा होना बालों के लिए हार्मफुल है, बैलेंस मेंटेन करना ज़रूरी है। अब सोचो, जैसे घर में कम कम स्पेस बचा हो रूम के अंदर, जैसे कि एक रूम है वो छोटा होता जाए होता जाए होता जाए, तो एक टाइम के बाद क्या होगा, आपको सफोकेशन फील होगी। वैसे ही हेयर फॉलिकल्स होते हैं जो वीक होते चले जाते हैं, और उससे क्या होता है, हेयर थिनिंग का इशू आ जाता है। So result, hair growth slow हो जाती है और hair fall बढ़ने लगता है। तो भाई सोचो, DHT वो अनोइंग दोस्त है जो बिना इनवाइट किए आपके बालों की पार्टी को स्पॉइल कर रहा है, और हेयर फॉलिकल्स सोच रहे हैं एक पीसफुल ज़िंदगी जी लें, और DHT आके उनको ब्रेकअप दे रहा है। और ये क्या मिथ जो मुझे सुनने में आ रहा है, ऑयल लगाओ सब ठीक हो जाएगा। देखो भाई, ऑयलिंग अच्छी है, हर जगह ऑयल काम नहीं आता, कुछ कुछ जगह छोड़कर। वेल, लेकिन हर स्कैल्प को सूट नहीं करती। ऑयली स्कैल्प में आप ऑयलिंग से डैंड्रफ और hair fall और भी बढ़ सकता है। So no shortcuts. If hair fall is caused by DHT तो शैम्पू, डाइट और ट्रीटमेंट्स, इन सब की ज़रूरत होती है। अब आप सोच रहे होंगे, अच्छा ये तो पता चल गया, पर इसका सॉल्यूशन क्या है? इस पर एक स्टोरी याद आती है जो कि आपको बहुत ज़्यादा, इससे आप रिलेट कर सकते हो। तो मेरा एक दोस्त था, काफ़ी चिल डूड, लेकिन रिसीडिंग हेयरलाइन और थिनिंग की वजह से स्ट्रेस में आ गया था। तो एक तरफ रिसीडिंग हेयरलाइन पीछे जा रही थी, दूसरी तरफ उसकी गर्लफ्रेंड के जो मैसेजेस थे वो भी आए दिन पे दिन कम होते जा रहे थे। तो दोनों तरफ से लगी पड़ी थी, एकदम पैनिक मोड जिसको बोलते हैं ना, वो ऑन था। सो मैंने कहा भाई रिलैक्स, ये DHT का इशू है और कुछ चेंजेस और थोड़ा पेशेंस से इम्प्रूवमेंट पॉसिबल है। तो उसने अपने डॉक्टर को दिखाया और उसके बाद थोड़ा lifestyle चेंजेस के बाद उसने डाइट को एडजस्ट किया और धीरे धीरे उसके बालों का जो वॉल्यूम था वो वापस आ गया। पर अगर DHT को टारगेट करना है तो कुछ स्पेसिफिक प्रोडक्ट्स ही काम आएंगे आपके। पहला उसमें क्या है, एंटी hair fall shampoo. ये शैम्पू स्कैल्प क्लीन और फॉलिकल्स हेल्दी रखता है, जो कि DHT का इफेक्ट न्यूट्रलाइज करने में हेल्प करता है। क्योंकि सॉइल स्ट्रांग होगी तो आपका ट्री भी स्ट्रांग होगा और तभी अच्छे से उस पर उसकी ब्रांचेस अच्छी होंगी। ट्री से याद आया, हर्बल शैम्पूज, नीम, भृंगराज और एलोवेरा वाले शैम्पूज हेल्प करते हैं स्कैल्प को क्लीन और डैंड्रफ फ्री रखने में। ये इनडायरेक्टली hair growth को तो सपोर्ट करते ही हैं और DHT से वीक फॉलिकल्स को स्ट्रेंथन करते हैं। और अगर आपको एक्चुअल hair growth चाहिए ना, तो मैं एक यहाँ पे अच्छी चीज़ बता दूँ आपको, मिनोक्सिडिल। हाँ, यू का हुआ है एक साइंटिफिकली बैक्ड ऑप्शन है भाई, specially for receding hair line. But patience और कंसिस्टेंसी चाहिए। ये hair growth को स्लोली ट्रिगर करता है, just like planting seeds in a garden. लेकिन मिनोक्सिडिल है तो ये बहुत ही बड़ा टॉपिक है, इसमें कवर करने के लिए इतना कुछ है ना, मतलब मैं आपको फुल रिसर्च के साथ वीडियो बना के दे सकता हूँ, लेकिन एक कंडीशन है उसके लिए, क्या आपको कमेंट करके बताना पड़ेगा, क्योंकि जो मिनोक्सिडिल है ना, काम करता है। आपने इंटरनेट पे इसके बारे में पढ़ा होगा और आजकल बहुत सारे एड्स भी देख रहे होंगे आप। हो सकता है इस वीडियो पे, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो इससे पहले इसके बीच में भी ऐड आए, बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जिसमें मिनोक्सिडिल बहुत ही, मतलब अभी कुछ टाइम से ही इतना ज़्यादा पॉपुलर हुआ है, क्योंकि जब से जनरेशन, यंग जनरेशन को hair fall की दिक्कत हुई है, hair loss की दिक्कत हुई है, तब से ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग टॉपिक बन गया है और ये काम करता है। लेकिन इसके कहते हैं side effects, side effects as an इतने ज़्यादा नहीं होते, बट एक डिटेल वीडियो इस पर बन सकता है, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं पक्का इस पर वीडियो बनाऊंगा। लेकिन मुझे एक चीज़ समझ आती है कि भाई अगर आपको कोई भी चीज़ सॉल्व करनी है तो हमेशा उसकी root cause पे जाइए, और root cause को ठीक करने के लिए इसमें जो सबसे बड़ा रोल प्ले करता है वो है nutrition. What you eat directly affects your hair, और जिस पर मैं बहुत विश्वास करता हूँ। अगर कोई प्रॉब्लम ख़त्म करनी है तो उसको अंदर से ख़त्म करो, बाहर से तो ये बस चमक आएगी, लेकिन अंदर से स्ट्रेंथ आएगी लॉन्ग टर्म में, एंड वो स्ट्रेंथ आपको मिलेगी किससे? पम्पकिन सीड्स, आलमंड्स और ग्रीन टी। ये नेचुरली DHT को इम्पैक्ट करते हैं, आपके फॉलिकल्स को प्रोटेक्ट करते हैं। चाहे आप मेन हो या वुमेन, हाई प्रोटीन और आयरन रिच फूड्स ज़रूर ट्राई करें, like nuts, leafy greens, berries, eggs और चिकन। लेकिन मैं तो वेजिटेरियन हूँ, रिसर्च में आया तो मैंने डाल दिया। <laughs> वेल, ये फूड्स आपके हेयर को अंदर से स्ट्रॉन्ग और थिक बनाते हैं। मान लो ये फूड्स आपके फॉलिकल्स के लिए प्रोटीन शेक और सुपर फूड्स हैं। जैसे ह्यूमंस को एनर्जी ड्रिंक पसंद है, वैसे ही आपके हेयर के लिए ये जो खुराक है ना, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और अगर आप अपने hair growth गेम को लेवल अप करना चाहते हैं तो विटामिन डी और विटामिन ई इसको गलती से भी इग्नोर मत करना। ये विटामिन्स बालों को अंदर से बूस्ट करते हैं। विटामिन ई कैप्सूल्स के बारे में ये बात जान लोगे तो अभी केमिस्ट पर भागोगे, लेकिन रुको, ये स्कैल्प की ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव करते हैं और बालों को शाइन और स्ट्रेंथन देते हैं। लेकिन मेरे भाई, मेरे दोस्त, विटामिन डी ये स्पेशली लेडीज़ के लिए इंपॉर्टेंट है। स्टडीज़ कहती हैं कि vitamin D deficiency hair fall को और एक्सेलरेट करता है। लेकिन द गुड न्यूज़, अगर विटामिन डी सप्लीमेंट कर लो तो hair regrowth में हेल्प हो सकती है। सो थोड़ा सनलाइट एंजॉय करें और ज़रूरत हो तो supplements भी लें। और hair fall हो रहा है तो पहले भाई पर्सनल वो बता रहा हूँ कि एडवाइस लेकर, अपने डॉक्टर से एडवाइस लेकर विटामिन डी का टेस्ट ज़रूर कराएं, क्योंकि मोस्टली जो एशियंस होते हैं ना, सन से दूर भागते हैं क्योंकि टैनिंग की वजह से। मैं भी उनमें से एक हूँ, लेकिन मैं हर साल अपने डॉक्टर अंकल से कंसिडर करके अपना विटामिन डी लेवल्स को चेक कराता हूँ, उसके बाद सप्लीमेंट ज़रूर ऐड ऑन करता हूँ, क्योंकि मुझे पता है being a vegetarian it's hard to get those vitamin D. और ब्रो यहाँ एक और चीज़ है, करेक्ट कर दूँ आपको, सनलाइट कब की अच्छी होती है और विटामिन डी से हेयर के लिए नहीं, आपकी पूरी स्किन के लिए और भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, हड्डियों के लिए और इन सब चीज़ों के लिए। तो उसके लिए मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, चैनल पे जाओ और उस वीडियो को ज़रूर देखो। और मेरे दोस्त, लाइफस्टाइल भी इसके अंदर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। स्ट्रेस, स्मोकिंग और स्लीप, ये सब hair care मेन फैक्टर्स हैं। जैसे कि स्ट्रेस कंट्रोल, स्ट्रेस डायरेक्टली आपके हार्मोन्स को इफेक्ट करता है और hair fall को बढ़ा सकता है। And if you love your hair then quit smoking. अब स्मोकिंग क्या करती है, स्लोज डाउन करती है आपके ब्लड फ्लो को और न्यूट्रिएंट्स को, ये पहुंच नहीं पाते और इसकी वजह से हेयर थिनिंग होनी स्टार्ट हो जाती है। और पुरानी मूवीज़ में जैसे गवाह जो था आपका अदालत तक नहीं पहुंच पाता था, ऐसे ही इसमें होता है। तो इसका रिजल्ट क्या होता है, वीक हेयर फॉलिकल्स। और भाई गेट गुड स्लीप, क्योंकि ब्यूटी स्लीप सिर्फ स्किन के लिए नहीं, बालों के लिए भी इम्पॉर्टेंट है। अब समझो इस बात को, जब आप सोते हो तो आपके बालों का भी तो रिचार्ज मोड ऑन हो जाता है। अब इससे मुझे कुछ क्वेश्चन याद आए जो मैं रिसर्च कर रहा था तब मुझे सामने आए। पहला क्वेश्चन ये था कि does dandruff cause hair fall? हाँ, डैंड्रफ हेयर फॉलिकल को क्लॉग करके hair fall को बढ़ा सकता है। सो डैंड्रफ कंट्रोल करने के लिए शैम्पू ट्राई करें और शैम्पू में भी नेचुरल शैम्पू। अगला क्वेश्चन था कि राइस वाटर हेल्प कर सकता है ग्रोथ, hair growth के लिए? सो बिल्कुल, राइस वाटर में क्या होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं, अमाइनो एसिड्स होते हैं जो hair growth को नेचुरली सपोर्ट करते हैं। सो अब जो अगला क्वेश्चन आया वो आया जो लोग रेगुलरली जिम जाते हैं वो पूछते हैं कि डज क्रेटिन और whey protein cause hair loss? So जो क्रेटिन है और जो वे प्रोटीन है आपका, वो हार्मोन्स को तो देखो इफेक्ट कर सकते हैं, लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा ट्रिगर क्या होता है, स्पेशली DHT लेवल्स। पर सब पे ये अलग अलग इफेक्ट करते हैं। It's best to observe your body कि वो किस तरीके से रिएक्ट करती है। लेकिन बहुत सारी थ्योरीज हैं और सच बताऊं ये बहुत बड़ा एक डिबेटेबल टॉपिक है, इस पर अच्छी खासी डिबेट हो सकती है बिकॉज क्रेटीन ओवरलोडिंग भी एक टर्म होता है। उसमें लोग क्या करते हैं कि एक ही दिन में पाँच से छः स्कूप ले लेते हैं, उसके बाद वो धीरे धीरे करके कम करते हैं और सेम प्रोटीन के साथ करते हैं। एंड इसके पीछे रीजंस भी होते हैं, तो इसको नहीं छेड़ते हैं यहाँ पर, क्योंकि कमेंट के बिना वीडियो कैसे बने। सो कमेंट करो फटाफट से। लेकिन इसको कुछ ऐसे समझो, क्रेटीन और वे प्रोटीन लेना एक हेयर चैलेंज है। एक तरफ आपके मसल्स हैं तो दूसरी तरफ आपका hair fall है। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको बैलेंस करना है, क्योंकि बैलेंस करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जब hair fall हो रहा था तो मैंने कौन से स्टेप्स उठाए, कदम उठाए, सो जल्दी से लिखना स्टार्ट कर दो, बिकॉज जब रूट्स स्ट्रांग होगी तो हेयर भी स्ट्रांग होंगे। तो ये है सीड मिक्स रेमेडी। ये रेमेडी आपके बालों को नरिश करती है, ग्रोथ को स्टिमुलेट करती है और hair fall को कंट्रोल में रखती है। और क्या है, ये एक अमेजिंग सुपर फूड कॉम्बो है जिसमें पहले है पंपकिन सीड्स। ये हाई होते हैं मैग्नीशियम में और जिंक में, जो hair growth को बूस्ट करते हैं। और उसके बाद पता है क्या आता है, फ्लेक्स सीड्स। ये है ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स का अच्छा खासा सोर्स, जो स्कैल्प को हाइड्रेट रखता है और डैंड्रफ को रिड्यूस करने में हेल्प करता है। उसके बाद क्या आता है पता है, सनफ्लावर सीड्स। ये विटामिन ई और सेलेनियम से भरपूर है, जो ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है और बालों को नेचुरली शाइन बनाता है। और हमारा छोटू भाई चिया सीड्स, ये प्रोटीन और फाइबर रिच होते हैं और ये बालों की थिकनेस और स्ट्रेंथ को मेंटेन करते हैं। तो वो बात करते हैं इससे बनाने का तरीका क्या है और मैंने क्या गलती करी थी वो तो मैं आगे बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले आपको क्या करना है, हंड्रेड ग्राम पम्पकिन सीड्स लेने हैं, सेम हंड्रेड ग्राम फ्लेक्स सीड्स और हंड्रेड ग्राम सनफ्लावर और हंड्रेड ग्राम चिया सीड्स लेने हैं। और ये आपके ढाई सौ तीन सौ के अंदर आ जाने चाहिए, पाँच सौ, हार्ड हार्डली पाँच सौ। अब पहले स्टेप में क्या करना है, इन सीड्स को दस मिनट तक हल्की आंच पर रोस्ट करिए, जैसे मोस्टली लोग करते हैं अपने फ्रेंड को, अपनी कज़न को, अपनी गर्लफ्रेंड को, अपनी सिस्टर को, जैसे उस तरीके से। अब क्या होगा, इससे रोस्ट करने से इनका जो मॉइस्चर होगा वो निकल जाएगा और ये ग्राइंड करने में आसानी होगी आपको। और जब आप इसको ठंडा हो जाए उसके बाद इसको ग्राइंड करना स्टार्ट कर दे, इसका पाउडर बना ले। तो भाई पाउडर बन गया अब आपका। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर बस एक स्पून हर सुबह एम्प्टी स्टमक पे लेना है, वो भी किसके साथ, पानी के साथ। ये आपको कंसिस्टेंटली फॉलो करना है। कितने वीक्स तक, आठ से बारह वीक्स तक, एक दिन भी नहीं छोड़ना। और फॉलो करके देखना, ऑनेस्टली बता रहा हूँ, जो मुझे रिजल्ट्स थे ना, दो से तीन हफ्तों में विजिबल हो गए। और मतलब मैं बता रहा हूँ बहुत ज़्यादा मतलब अच्छी चीज़ थी। और हेयर के साथ साथ आपको और भी चीज़ों में हेल्प करेगा या डाइजेशन में हेल्प होगी आपकी। एक चीज़ का ध्यान रखना कि क्योंकि चिया सीड्स होते हैं ना, चिया सीड्स पानी में जाके फूल जाते हैं, तो मेक श्योर कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपना पानी पिएँ, क्योंकि पानी पिए और पानी पियेंगे, हाइड्रेशन तो इंपॉर्टेंट है ही। कोई भी चीज़ मैं हर वीडियो में बोलता हूँ कि हाइड्रेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरी चीज़ यहाँ पे एक चीज़ और करना कि जब आप सुबह मिलाते हो तो सुबह मिलाते हो, इसका टेस्ट मैं बता दूँ बहुत ही मतलब टेस्टलेस होता है, हल्का हल्का आपको मीठा लग सकता है, क्योंकि जो सनफ्लावर सीड्स होते हैं थोड़ा हल्का से आपको मीठे लग सकते हैं, बट आपको मज़ा आएगा। उसको थोड़ा क्रंची से होता है क्योंकि कुछ कुछ कभी वो पिस नहीं पाता अच्छे से, तो इसी वजह से, बट बहुत मज़ा आएगा। अब जो सेकेंड रेमेडी बता दूँ आपको ग्रे हेयर के लिए। अब बात करते हैं उनके लिए जिनके बालों में थोड़े ग्रे स्टैंड्स आ गए हैं या आ रहे हैं। अगर आप अपने बालों को नेचुरल ब्लैक वापस पाना चाहते हो बिना किसी केमिकल के, तो ये रेमेडी बहुत यूज़फुल है। सबसे पहले हम देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। पहले की चीज़ है, मतलब जो भी इंग्रेडिएंट्स है ना बहुत ही ईजिली आपको स्टोर पे अवेलेबल मिल जाएंगे। पहली चीज़ क्या है इसके अंदर, कलौंजी सीड्स। ये बालों के लिए बहुत ही नेचुरल ब्लैक कलर रिस्टोर करने में हेल्प करता है। दूसरी चीज़ क्या है, आंवला पाउडर। विटामिन सी से लोडेड होता है ये, जो स्कैल्प हेल्थ को इम्प्रूव करता है और hair growth में भी आपकी हेल्प करता है। तीसरी चीज़, बालों का राजा भृंगराज पाउडर। ये नेचुरल हेयर डार्कनर है और बालों की स्ट्रेंथ और शाइन को रिस्टोर करता है। और बड़ी चीज़ पता है क्या है, अब करना क्या है इसके अंदर आपको, इसको बनाने के लिए कलौंजी सीड्स को ड्राई रोस्ट कर लें और फिर उसके बाद क्या करना है, उसका पाउडर बना लें। अब इस कलौंजी पाउडर को मिक्स करिए आंवला पाउडर के साथ और भृंगराज पाउडर के साथ। फिर इन सब पाउडर्स को कर्ड में, मतलब कि दही में मिक्स करके इसका पेस्ट बना लो। और ये पेस्ट बना के आपको चाहे तो आप कोशिश करना इसको वीक में दो बार लगाएं, उससे आपको इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। इससे आपके बालों को नेचुरल ब्लैक शेड्स वापस मिलने में हेल्प होगी। अब इसमें एक चीज़ बता दूं, मैंने भी ट्राई करके देखा था, ऑनेस्टली अपना रिव्यू दे दूँ तो मिक्सचर में जो पाउडर ना उसको अच्छे से बना लेना, तभी मज़ा आएगा। क्योंकि कलौंजी जो होती है वो अच्छे से पिसती नहीं है, तो मेक श्योर इसको बाहर पिसवा लेना। अगर घर पे आपके अच्छे से पिसते तो बहुत ही अच्छी चीज़ है। लेकिन अब आते हैं हम अपनी फाइनल रेमेडी पे, जो आप इंटरनली कंज्यूम कर सकते हैं हेयर हेल्थ को बूस्ट करने के लिए। तो ये रेमेडी जो है वो लॉन्ग टर्म में आपके बालों को हेल्थ और ग्रोथ दोनों मिलेगी, उसी को सपोर्ट करेगी, क्योंकि इसके अंदर है भृंगराज। ये है आपका नेचुरल हेयर टॉनिक जो hair growth और स्कैल्प हेल्थ दोनों को इम्प्रूव करता है। उसके बाद काला तिल, जिसको बोलते हैं ब्लैक में, ये बालों के अंदर से नरिश करता है और ग्रे हेयर को डिले करता है। तीसरी चीज़ है इसके अंदर क्या, कलौंजी, ये हेयर डार्कनिंग और स्ट्रेंथनिंग के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अब ये तीन चीज़ें बता दी मैंने आपको। अब इसके इंस्ट्रक्शंस क्या होते हैं। पहली चीज़ है, एक सबसे पहले हंड्रेड ग्राम भृंगराज लीजिए, हंड्रेड ग्राम काला तिल लीजिए और पचास ग्राम कलौंजी लें और फिर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लें और पाउडर बना लें।
और जो गलती मैंने की थी वो ये थी, मैंने डायरेक्टली इन तीनों चीज़ों को बर्तन में डाल दिया और सबको मिक्स कर दिया। और जब मैं रोस्ट करने के लिए गया तो मुझे पता चलता है कि उसके अंदर कीड़े निकल जाते हैं। I know, ये पॉइंट बताने इसलिए ज़रूरी था ताकि आप ये वाली गलती ना करो। सो इस पाउडर का, आप पाउडर अच्छे से साफ़ सुथरा पाउडर बनाने के बाद इस पाउडर का आधा चम्मच सुबह लेना है और शाम में लेना है, मतलब सोने से आधा घंटा पहले ले लो। और ये रेमेडी आपको कंसिस्टेंटली आठ से बारह हफ्तों तक फॉलो करनी है, अच्छे से फॉलो करें। और ये ना सिर्फ हेयर के लिए बल्कि डाइजेशन में भी अच्छी हेल्प हो जाती है इससे। मतलब मैं बता दूँ आपको कि जब मैं सुबह उठता हूँ ना तो मेरे दो से चार एब्स ईजिली विजिबल हो जाते हैं और आप इसको लेके लाइट फील करते हो। तो दोस्तों मैं आपको एक टेक अवे पॉइंट बता देता हूँ इस वीडियो से। पहली चीज़ है उसके अंदर DHT ब्लॉकिंग, जिसमें कि जो आपको फूड्स लेने हैं अपनी डाइट में ऐड करने हैं, जैसे कि पम्पकिन सीड्स और आलमंड्स। दूसरी चीज़ है अच्छा सा शैम्पू जो आपकी स्कैल्प को अच्छे से ट्रीट करेगा, अच्छे से क्लीन करेगा। तो इसमें चूज़ करते टाइम ना एक चीज़ का ध्यान रखें, जेंटल हो शैम्पू, ज़्यादा टू मच केमिकल्स वगैरह इन सबको अवॉइड करें। इफेक्टिव और जितना हो सके नेचुरल शैम्पू तो बहुत ज़्यादा बेटर रहेगा। तीसरी चीज़ इसके अंदर क्या है, विटामिन डी और ई। ये आपको अच्छे से पता ही है, जो मैंने इतना कुछ बताया आपको कि आपके बालों के लिए ना, मतलब एक तरीके से ये लगा लो कि नेचुरल बॉडीगार्ड होते हैं ना, उसकी तरह काम करते हैं। चौथा पॉइंट है इसके अंदर स्ट्रेस, स्मोकिंग और स्लीप को बैलेंस में रखें, क्योंकि ये सब हेयर हेल्थ का फाउंडेशन है। ये इंटरकनेक्टेड स्टेप्स हैं, अगर इनको फॉलो करोगे तो hair fall का सोल्यूशन डेफिनेटली देखने को मिलेगा। जस्ट रिमेंबर, पेशेंस और कंसिस्टेंसी इज द की। जैसे सुबह के बाद शाम है, आसमान में चांद है, और कमेंट करके बताना आपकी फेवरेट रेमेडी का क्या नाम है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक बाय बाय मेरे दोस्तों, और अपने हेयर का अच्छे से ध्यान रखो क्योंकि hair care is very important. So मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।